YouTube channel art या फिर चैनल बैनर दोनों एक ही चीज़ है। और ये Channel Art या फिर चैनल बैनर किसको कहते हैं वो अभी आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। यानी कि ये जो मेरा चैनल है, इस चैनल के ऊपर ये जो होम के ऊपर जो पिक्चर आपको दिखाई दे रही है, इसी को Channel Art या फिर चैनल बैनर बोलते हैं। और ये आपको हर किसी के चैनल पे दिखता ही होगा। किसी ने बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया होगा, किसी ने बस नॉर्मल तरीके से बना करके बट लगाया होगा। और ये जो चैनल बैनर या फिर Channel Art होता है, किसी भी चैनल को थोड़ा सा बेहतर लुक देता है। यानी कि किसी के भी यूट्यूब चैनल के होम पेज पे जब आप जाओगे वहाँ पे ये चैनल बैनर हमें दिखाई देता है, ठीक है। तो ये चैनल बैनर आप भी अपने किसी भी चैनल के लिए बना सकते हो। यानी कि आपका चैनल किसी भी कैटेगरी में है, हर कैटेगरी के पास ये चैनल बैनर होना चाहिए और अपने चैनल पे लगाना चाहिए ताकि वो बेहतर लग सके। क्योंकि जो आगे की एपिसोड्स आएंगी उसमें मैं ये भी बताऊंगा कि नया यूट्यूब चैनल कैसे बनाना है, उसमें इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट होगी, तो ये चीज़ें हम पहले ही सीख लेंगे। और मान लीजिए आपका चैनल अभी ऑलरेडी बना हुआ है तो उस पर आपने हो सकता है कि चैनल बैनर किसी भी तरीके से बना करके लगाया होगा या फिर सही तरीके से भी लगाया होगा, जैसे भी हो। तो इस वीडियो में मैं प्रॉपर वे में वही सारी चीज़ें फिर से सिखाने वाला हूँ ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूजन ना रह जाए। तो ये सारी चीज़ें वन बाय वन करके पूरी डिटेल में इस वीडियो में सीखने वाले हैं, तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। तो ये जो Channel Art है, बहुत सारे लोग जब अपने चैनल के लिए Channel Art या बैनर जब बनाने जाते हैं तो वो जब सही साइज भी उसका रखते हैं फिर भी उनके साथ बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती है। जब वो बना करके अपने चैनल पे लगाते हैं Channel Art को तो कहीं से कट जाता है, साइड से कट जाता है, ऊपर से कट जाता है, मतलब बहुत सारी प्रॉब्लम्स होती हैं बहुत सारे लोगों के साथ, मेरे साथ भी हुई है। तो इसका एक एकदम से प्रॉपर सॉल्यूशन मैंने निकाला है। एक पिक्चर है, ठीक है, जिसका एकदम से एक्चुअल साइज है जो कि चैनल बैनर पर बहुत ही अच्छे से स्टेबल हो जाता है। उस पिक्चर को आपको डाउनलोड करना है, उसके लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। वो बिल्कुल ही ब्लैंक है, वाइट कलर का एक बैकग्राउंड है समझ लो आप, जिसके थ्रू आपको थोड़ा सा अपने साइज को समझने में आसानी होगी। मतलब जो प्रोसेस मैं बताऊंगा उसके थ्रू आप करना, बट अगर नहीं हो पाएगा तो जो बैकग्राउंड का लिंक डिस्क्रिप्शन में है उसको आप डाउनलोड कर लेना और उसके थ्रू सारी चीज़ें करना, आप बेहतर तरीके से सब कुछ कर पाओगे, ठीक है। अब ये जो चीज़ें हैं कैसे करेंगे हम, तो ये मतलब कि Channel Art या फिर चैनल बैनर को आप कैनवा के थ्रू भी बना सकते हो, पिक्सल लैब के थ्रू भी बना सकते हो। तो मैं आपको पिक्सल लैब के थ्रू ये सारी चीज़ें बनाना सिखाऊंगा, ठीक है। तो पता है आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से जाकर के पिक्सल लैब इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद ये सारे स्टेप्स कैसे होंगे वन बाय वन करके मैं बताऊंगा। और आप एक और चीज़ पहले ही कर लेना, मतलब कि Channel Art बनाने से पहले ही, जैसे कि आपका चैनल जिस भी कैटेगरी का है उससे रिलेटेड दो चार पिक्चर्स भी डाउनलोड कर लेना। जैसे मान लीजिए मेरा चैनल टेक का है तो मैं अपने Channel Art में कंप्यूटर लैपटॉप का पिक्चर लगा सकता हूँ, यूट्यूब का लोगो लगा सकता हूँ, ठीक है, इस तरह की चीज़ें होती हैं। तो ये सारी चीज़ें आप लगा सकते हो अगर आप अपने Channel Art को थोड़ा सा बेहतर बनाना चाहते हो। और अगर आप अपने Channel Art पे अपनी खुद की पिक लगाना चाहते हो उसके भी बैकग्राउंड को इरेज करके रख लेना। तो सारी चीज़ें कैसे करनी है, चलिए चलते हैं सीधे पिक्सल लैब में और सब कुछ वन बाय वन करके सीखते हैं।
तो अब आपको क्या करना है, आपको फिर से अपने फ़ोन में पिक्सल लैब सिंपल से ओपन करना है और जैसे ही ओपन होगा इस तरीके से आएगा, अगर तो कैंसिल कर देंगे। पिक्सल लैब ओपन हो गया है। हमें क्या बनाना है अपने लिए Channel Art यानी कि चैनल बैनर। तो यहाँ पे आप क्लिक करना, ठीक है। यहाँ पे साइज वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, ये एक ऑप्शन दिखेगा इमेज साइज, इस पर एक बार क्लिक करना। जो भी स्टेप्स बता रहा हूँ ध्यान से देखिएगा। यहाँ पे है कस्टम लिखा हुआ, कस्टम पे क्लिक करना। यहाँ पे देखना लिखा हुआ होगा एक ऑप्शन YouTube channel banner, यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है। सिंपल से इस पर क्लिक करना है, then okay. ये जो टेक्स्ट है इस टेक्स्ट को यहाँ पे डिलीट पे क्लिक करके डिलीट कर देना, ठीक है। अब ये हमारा बैकग्राउंड हो गया। तो अब अगर आप चाहो तो कोई भी बैकग्राउंड लगा सकते हो, मतलब यहाँ पे कलर पे क्लिक करके आपको अपने वीडियो के लिए जैसा भी बैकग्राउंड चाहिए आप सिलेक्ट कर सकते हो। यहाँ पे इतने सारे कलर्स हैं, मतलब कि ग्रेडियंट है, ऊपर कलर पे क्लिक करोगे तो भी सिंपल सिंपल मतलब सिंगल सिंगल भी कलर्स हैं। तो आपको जो पसंद आए आप वो कलर सिलेक्ट कर लेना, ठीक है, जो भी आपको अच्छा लगे। यहाँ पे कलर पे सिलेक्ट करके टिक मार्क कर देना। और अगर मान लीजिए ये बैकग्राउंड अच्छा नहीं लग रहा है आपको, आपको कोई इंटरनेट से गूगल से बैकग्राउंड डाउनलोड करके लगाना है तो वो भी कर सकते हो। यहाँ पे फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना, आपने जो भी बैकग्राउंड्स डाउनलोड करके रखे होंगे आपके फ़ोन में वो यहाँ पे शो होगी। तो मान लीजिए मुझे ये बैकग्राउंड चाहिए तो इसको मैं क्लिक करूँगा, then tick mark, ये बैकग्राउंड आ गया। अब ये जो बैकग्राउंड आएगा तो अभी आपको ये लग रहा है कि आप यहाँ पे ही सारी चीज़ें लिख दोगे तो यही आपका Channel Art बन जाएगा, तो ऐसा नहीं है, सारी चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगे। तो उसके लिए आप क्या करोगे, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करना। उसके बाद ये जो ऑप्शन है ना ब्लू वाला, मतलब मान लीजिए और कोई पिक्चर इमेज लगानी है उसको सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। Then इसको इस तरीके से सिलेक्ट कर लेना, मतलब कोई भी हिस्सा आपको उस पिक्चर का चाहिए उसको सिलेक्ट कर लेना, टिक मार्क कर देना। अब ये जो मैंने लाया ना इसको इस तरीके से बढ़ाऊंगा, ठीक है, इतना बड़ा करके इसको एकदम से एग्जैक्ट सेंटर पे रखूंगा, बीचों बीच, ठीक है, एकदम से बीच में रख के टिक मार्क कर दूंगा यहाँ पे। अब मुझे कोई भी चीज़ लिखनी है, जैसे मेरे चैनल का नाम हो गया, कोई लोगो हो गया, कुछ भी लिखना है तो ये जो इमेज अभी मैंने लगाया ना इसके ऊपर लिखनी है। इस पे यहाँ पे, यहाँ पे, इधर कहीं भी कुछ भी लिखोगे वो कट जाएगा पूरी तरीके से, वो आपके Channel Art में सही से आएगा ही नहीं। ये इस पे जो कुछ भी आप लिखोगे ना इस वाले पे, यही सही तरीके से बन करके आएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें एक्चुअल साइज क्रिएट करने में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है। तो इसका सिंपल सा सॉल्यूशन है, मैंने एक ऑलरेडी टेम्पलेट बनाया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ से डाउनलोड कर लेना। और उस टेम्पलेट को अगर आप चाहो तो बिल्कुल ही फ्री में यूज कर सकते हो, कॉपीराइट क्लेम स्ट्राइक कुछ भी नहीं आएगा, डरने की कोई बात नहीं है, मैंने ही बनाया है इसलिए कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। उसको यूज करोगे अगर आप और उसके थ्रू आप बनाओगे तो एकदम से एक्चुअल साइज आपके Channel Art की बन जाएगी, ठीक है। या फिर उसके अकॉर्डिंग आप अपने लिए कुछ भी क्रिएट कर लेना। समझ में आ गई बात। तो मैंने जो क्रिएट करके रखा है टेम्पलेट, मैं उसको यहाँ पे लूँगा, इसको मैं सिलेक्ट करके डिलीट कर देता हूँ।
ठीक है। तो मैं फ्रॉम गैलरी पे आऊँगा, ये रहा वो टेम्पलेट जो मैंने बनाया है, यहाँ पे क्लिक करूँगा, देन टिक मार्क, ठीक है। ये टेम्पलेट मैंने बना करके रखा है, इसी को डाउनलोड कर सकते हो आप, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है। अब ये जो टेम्पलेट है इसका बैकग्राउंड मैंने ब्लैक रखा है और ये मेन एरिया वाइट है। तो ये जितना भी वाइट एरिया आपको दिख रहा है यहाँ से यहाँ तक, इसी पे जो कुछ भी है वो लिखना है आपको। इस पे जो कुछ भी आप लिखोगे वही आपके Channel Art पे दिखेगा। इधर उधर यहाँ जो ब्लैक पार्ट जितना भी दिख रहा है इस पर कुछ भी लिखोगे वो बेकार है, वो दिखेगा ही नहीं, कट जाएगा। समझ में आ गई बात? इस तरीके से चीज़ें होती हैं। तो अब मान लीजिए जिस भी तरह का आपका चैनल है उसके लिए आपको दो तीन चीज़ें डाउनलोड कर लेनी है। जैसे मान लीजिए आपका कोई आपका कोई एजुकेशन चैनल है तो बुक्स पेन उसके पीएनजी फ़ोटोज़ डाउनलोड कर लोगे। मान लीजिए व्लॉगिंग का चैनल है तो उसके लिए कुछ एक एलिमेंट्स डाउनलोड कर लोगे। आपको अपनी पिक्चर मतलब खुद की फ़ोटो यहाँ पे लगानी है तो उसका बैकग्राउंड इरेज वगैरह करके वो भी आप रख लेना। तो ये हमने कर लिया। अब मैं यहाँ होम बटन पे क्लिक करके बैक आ जाऊँगा। मैं अब क्या करता हूँ, क्रोम ब्राउज़र सिंपल से ओपन करूँगा अपने फ़ोन में। क्रोम ब्राउज़र जब ओपन होगा, यहाँ सर्च बॉक्स में आकर के आपको क्या लिखना है, बी और जी, जो पहली के बाद दूसरी वेबसाइट आएगी स्लेजर डॉट कॉम, इसको सिंपल से ओपन करना। इसको जब आप ओपन करोगे तो आपके पास कोई अपनी पिक्चर है, उसको अगर आप अपने चैनल के मतलब इस चैनल बैनर में, Channel Art में यूज करना चाहते हो तो यहाँ पे अपलोड इमेज पे क्लिक करके उसको आप यहाँ पे मतलब ले लोगे। जैसे अपलोड इमेज पे मैंने क्लिक किया। अब मान लीजिए मेरी कोई पिक्चर है जिसको जिसको मैं अपने चैनल पे लगा मतलब मैं उसके उसको अपने बैनर में यूज करना चाहता हूँ, ठीक है। तो ये मेरी एक पिक्चर है यहाँ पे, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया। अब ये पिक्चर मैं यहाँ पे अपलोड करूँगा तो उसका ये बैकग्राउंड पूरी तरीके से क्या करेगा, इरेज कर देगा। अब देखिए ये जो मैंने पिक्चर लगाया था उसका बैकग्राउंड इरेज हो गया। मैं यहाँ डाउनलोड बटन पे क्लिक करूँगा, ठीक है। जैसे ही डाउनलोड बटन पे क्लिक करूँगा ये हमारी पिक्चर डाउनलोड हो जाएगी हमारे फ़ोन में। देखिए यहाँ पे ऊपर नोटिफिकेशन दिख रहा होगा डाउनलोडिंग फाइल, ये फाइल मतलब ये पिक्चर डाउनलोड हो रही है। जब ये पिक्चर डाउनलोड हो जाएगी तो यहाँ पे होम बटन पे आ जाना। अब आपको अपने चैनल के लिए एलिमेंट्स डाउनलोड करने हैं, मतलब जिस भी कैटेगरी का आपका चैनल है उसके लिए। सपोज कीजिए कि मैं यहाँ पे सर्च बॉक्स में आ गया। अब मान लीजिए मुझे व्लॉगिंग करना है, मतलब मैं मेरा जो चैनल है वो व्लॉग वाला है, तो मैं यहाँ पे क्या ढूंढूंगा, कैमरा का आइकन, ठीक है। कैमरा लिखूंगा, उसके बाद लिखूंगा पीएनजी लोगो, ठीक है। इमेज पे आऊँगा तो जो कैमरा पीएनजी लोगो लिखोगे ना तो पीएनजी का मतलब होता है वो बैकग्राउंड इरेज करके ही देगा। तो इतने सारे वो लोगोज दे रहा है, तो इसमें से जो भी आपको अच्छा लग रहा है ना आप उसको डाउनलोड करके यूज कर सकते हो। समझ में आ रही बात? और यहाँ पे देखना डीएसएलआर लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करोगे तो ये अलग अलग तरह के लोगोज देगा, ठीक है। जैसे ये है, इस पर मैंने क्लिक किया, इस पर जैसे ही क्लिक करूँगा, अगर इसका बैकग्राउंड ठीक है, इरेज है तब भी ठीक है, नहीं भी है तो मैं अपने से ही इरेज कर लूँगा। जैसे मैंने अभी अपने फ़ोटो का बैकग्राउंड इरेज किया सेम उसी तरीके से, तो इसका इरेज है, इस पर मैं इस तरीके से टैप करूँगा, डाउनलोड इमेज पे क्लिक करूँगा, ठीक है, ये डाउनलोड हो गया। और भी आपको कुछ पसंद है तो आप मतलब डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। अब मैं बैक आ गया। अब चैनल, अब कैमरा पीएनजी लोगो तो हो गया, उसके अलावा यहाँ पे क्या लिखूँगा मैं, मैप।
ठीक है, मैप लिखूंगा, मैप लिख करके सर्च करूंगा। मैप लिख करके मैं जैसे ही सर्च करूंगा तो ये देखिए मैप्स के ये जो लोगोज होते हैं ना, तो ये आ गए। तो मान लीजिए ये मुझे अच्छा लग रहा है, ये मुझे चाहिए, तो इस पर इस तरीके से क्लिक करूँगा, डाउनलोड इमेज, ठीक है। पीएनजी आप लिख करके करोगे तो वो बैकग्राउंड इरेज करके ही देगा। ये हो गया। अब इसके अलावा एक चीज़ और आपको करना है, वो क्या, INSTAGRAM, फेसबुक और यूट्यूब, इन तीनों के लोगोज आपको डाउनलोड करना है। जैसे INSTAGRAM पीएनजी लोगो सर्च किया मैंने, तो INSTAGRAM का ये इस तरीके से लोगो होता है, तो इस पर मैं क्लिक करूँगा, ठीक है, इस पर इस तरीके से करूँगा डाउनलोड इमेज, ठीक है। मतलब कि आपके जितने भी सोशल मीडिया अकाउंट है, जैसे ट्विटर का हो गया, INSTAGRAM का हो गया, फेसबुक का हो गया, तो वो सारे के आइकन्स आपके पास होने चाहिए। या फिर आप एक बार यहाँ पे डायरेक्ट लिखना सोशल मीडिया पीएनजी लोगो, ठीक है, तो शायद एक बार में ही आपको मिल जाए। मैंने लिखा सोशल मीडिया पीएनजी लोगो, सर्च किया। अब ये देखिए पीएनजी लोगोज तो यहाँ पे सारे एक बार में ही मिल गए। तो यहाँ पे जैसे देखिए ये एक है इमेज, ठीक है, एक में ही सारा है। तो इसको भी अगर आप चाहो तो डाउनलोड कर लो, क्योंकि एक ही नाम से आप हर जगह हो तो इसको डाउनलोड कर लो। डाउनलोड इमेज पे मैंने क्लिक किया, ठीक है, यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक किया, ये डाउनलोड हो गया। अब मान लीजिए इसमें बैकग्राउंड इसका इरेज नहीं है, तो आप बैकग्राउंड भी इसका इरेज कर सकते हो, आपको पता है। यहाँ पे क्लिक करोगे, इसमें आओगे और बीजी पे आओगे, ठीक है, जाहिर सी बात है सेम वही स्टेप्स करने हैं। यहाँ पे स्लेजर डॉट डॉट कॉम पे मैं आ गया। जो स्टेप्स बता रहा हूँ ना, ध्यान से सीख लीजिए, बहुत काम आएगा। अपलोड इमेज पे क्लिक करूँगा, ये वाला इमेज था, सेलेक्ट किया, डन किया। अब इसका बैकग्राउंड ये खुद ही ब खुद इरेज हो जाएगा। देखिए बैकग्राउंड इरेज हो गया। डाउनलोड इमेज पे मैं यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करूँगा। अब इसी होम बटन पे हम फिर से आएंगे, यहाँ पे सर्च करेंगे, लिखेंगे like share comment, like share subscribe, ठीक है, like share and subscribe image पे आएंगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब किया तो ये देखिए कितने सारे इमेज आ रहे हैं। तो इनमें से जो भी इमेज आपको अच्छा लग रहा है ना, जो भी आपको पसंद आए आपके अकॉर्डिंग, वो आप डाउनलोड कर लेना, ठीक है। किसी को भी एक, किसी एक को डाउनलोड कर लेना। जैसे मुझे ये ये वाला अच्छा लग रहा है, ठीक है, सब्सक्राइब लाइक एंड शेयर, इस पर यहाँ पे टैप करूँगा, डाउनलोड इमेज, ये डाउनलोड हो गया। अगर बैकग्राउंड इसका इरेज नहीं रहता तो मैं बैकग्राउंड इरेज करता। ये सब कुछ कर लेंगे हम, होम बटन पे कर क्लिक कर दिया। अब हम आ जाएंगे वापस से कहाँ पे, पिक्सल लैब पे। यहाँ पे मैं आ गया। अब यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करूँगा और सबसे पहले मैं अपनी तस्वीर लूँगा जिसका बैकग्राउंड मैंने इरेज किया था। यहाँ से इसको इस तरीके से कर लूँगा, ठीक है, देन यहाँ पे टिक मार्क, ये मेरी तस्वीर है, इसको मैं छोटा करूँगा, ठीक है, छोटा करूँगा इस तरीके से, और इसको मैं छोटा करके यहाँ पे लगाऊंगा, ठीक है। समझ में आ रही बात, एकदम से साइड में। आप ये मत सोचना कि इस पर तो इतना छोटा है पता ही नहीं चल रहा है, वो पता चलेगा जब आप अपने चैनल पे लगाओगे तो, ठीक है। जब मैं नया चैनल बनाऊंगा एक, जो नेक्स्ट वीडियोज आने वाले इसमें मैं ये बताऊंगा कि नया यूट्यूब चैनल कैसे बनाते हैं, तो उसमें मैं लगा करके दिखाऊंगा। ये मैंने यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, यहाँ पे मैंने ये लगा लिया अपना पिक्चर एकदम से यहाँ पे, अब ये पिक्चर हमारी तो यहाँ पे लग गई। अब आपको यहाँ पे प्लस पे क्लिक करना है, टेक्स्ट पे क्लिक करना है और इस टेक्स्ट को यहाँ पे लाएंगे, डबल क्लिक करेंगे, इसको इस तरीके से मिटा देंगे और आपके चैनल का जो भी नाम है आप यहाँ पे लिख देना। जैसे मान लीजिए मैं कोई नया चैनल बनाता हूँ जिसका नाम मैं रखूँगा निशांत के ब्लॉग्स, ठीक है, निशांत, निशांत के ब्लॉग, ये मैंने अपने चैनल का नाम रखा और ओके कर दिया, ठीक है। तो ये टेक्स्ट तो पता नहीं चल रहा है, तो आप यहाँ पे ए जो, ए जो लिखा हुआ है ना, ए पे क्लिक करना। ए पे क्लिक करने के बाद आप इधर स्क्रॉल करना, स्क्रॉल करने के बाद कलर पे आना और अपने टेक्स्ट का कोई अलग कलर सेलेक्ट कर लेना, ठीक है। यहाँ पे दो तरह के कलर मिलेंगे, एक कलर मिलेगा, एक ग्रेडियंट मिलेगा। तो ग्रेडियंट्स में भी आप जो चाहो वो रख सकते हो। जैसे मैंने ये वाला रखा, प्लस पे क्लिक किया, उसके बाद स्क्रॉल करना, यहाँ पे ए बी लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करना, फ़ॉन्ट कोई अच्छा सा सिलेक्ट कर लेना, जो भी फ़ॉन्ट आपको अच्छा लगे वो फ़ॉन्ट आप सिलेक्ट कर लेना, ठीक है। इसमें से मैं, इसमें से मैं मल्टीपल्स क्लिक करके चेक करूँगा कि कौन सा फ़ॉन्ट मुझे अच्छा लगा। जैसे ये जो कर्सिव टाइप का है ना, ये निशांत के ब्लॉग, ये मुझे अच्छा लगा, ध्यान ओके कर दिया, ठीक है। अब क्या करूँगा, इधर, अब इधर स्क्रॉल करूँगा, यहाँ पे साइज है, साइज पे क्लिक करके इसका थोड़ा सा साइज बढ़ा लूँगा, ठीक है। मैंने साइज बढ़ा लिया इस तरीके से, टिक मार्क कर दिया। अब इसको इधर रख सकता हूँ, यहाँ पे ऊपर में, यहाँ पे रख दिया मैंने। अब यहाँ पे रखने के बाद मैं क्या करूँगा, यहाँ पे रखने के बाद इधर जो मैंने कैमरे का एक लोगो डाउनलोड किया था वो यहाँ पे लगाऊंगा। प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी, ये रहा कैमरे का लोगो, इसको डाउनलोड किया मैंने, यहाँ पे मतलब ऐड किया, इसको थोड़ा सा इस तरीके से क्रॉप कर लूँगा, टिक मार्क कर दूँगा। ये कैमरे का आइकन आ गया, इसको छोटा करूँगा इस तरीके से, ठीक है। और इसको कहाँ लगा दूँगा, ब्लॉग के जस्ट बगल में, ठीक है, इसके बगल मैंने यहाँ पे लगा दिया। समझ में आ गई बात। ये हो गया निशांत के ब्लॉग। और यहाँ पे मैं अब क्या करूँगा, प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी, और ये जो गूगल मैप का लोगो डाउनलोड किया था ये इसको इस तरीके से करूँगा, क्रॉप करूँगा, यहाँ पे टिक मार्क, ठीक है। अब इसको मैं क्या करूँगा, इस तरीके से इसको भी छोटा करूँगा, छोटा करते जाना है जितना पे ये हमारे यहाँ पे एडजस्ट हो सके, ठीक है। इसको मैंने मान लीजिए यहाँ पे लगा दिया, ठीक है, ये कर दिया हमने। अब नीचे में क्या करूँगा, यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करूँगा और ये जो डाउनलोड किया था ना हमने लोगो, इसको सिलेक्ट करूँगा, जो INSTAGRAM सबका था, इसको इस तरीके से क्रॉप किया, टिक मार्क किया, ये यहाँ पे आ गया, इसको इस तरीके से छोटा करूँगा, मतलब कि हम हर जगह पे इसी नाम से हैं, INSTAGRAM पे भी, फेसबुक पे भी, लिंक्डइन पे भी, यूट्यूब पे, हर जगह हम हो गए। अब इसके बाद मैं फिर से यहाँ पे प्लस पे क्लिक करूँगा, फ्रॉम गैलरी पे क्लिक करूँगा। अब ये जो लाइक शेयर सब्सक्राइब वाला था इसको यहाँ पे मैंने लिया, टिक मार्क कर दिया। अब इसको भी मैं क्या करूँगा, छोटा करूँगा, इसके साइज को छोटा करूँगा और छोटा करूँगा और यहाँ पे लगा दूँगा, ठीक है। यहाँ पे, यहाँ पे मैंने ठीक है। तो अब क्या हुआ, ये जो हमारा Channel Art है पूरी तरीके से कंप्लीट है। मेरे खुद की पिक्चर हो गई, मेरे चैनल का नाम भी हो गया, थोड़े बहुत जो एलिमेंट्स थे गूगल मैप के, कैमरे के, वो सब कुछ मैंने लगा लिए और लोगोज भी लगा दिए। मतलब पूरी तरीके से ऑल ओवर हमारा Channel Art कंप्लीट है। और आपको भी इसी तरह से अपने Channel Art को बनाना है। जब ये सारा कुछ कंप्लीट कर लो तो यहाँ पे सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक करना, सेव एज इमेज पे क्लिक करना, कस्टम पे क्लिक करना और वेरी हाई को सिलेक्ट करना, ठीक है। उसके बाद सेव टू गैलरी पे क्लिक करना। जैसे ही करोगे ये लोगो सेव हो जाएगा। ये हमारा लोगो बन गया है। इसको मैं जूम करूँगा तो आपको सारी चीज़ें दिख रही होंगी। यहाँ पे मेरा पिक्चर हो गया खुद का और ये चैनल का नाम वगैरह सारी चीज़ें मैंने कर ली थी, ये मैं लगा सकता हूँ।
तो अब आपको भी चैनल बैनर बनाना आ चुका होगा और आपने अच्छे तरीके से सीख लिया है, अपने चैनल पर लगा लिया है, या फिर आप ट्राई करोगे। जिस भी तरह की जो भी बातें हो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आपको ये यूट्यूब कोर्स की सीरीज कैसी लग रही है इसके बारे में भी मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और ये वीडियो अपने फ्रेंड्स के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.